नमस्कार दोस्तों चत्तीसगर न्यूज अपडेट में तो इस समय की बड़ी वारदात सामने आई है। चचेरी बहन के साथ दो दिन तक किया रेप, हैवान भाई गिरफतार, सरगुजा, जिले में रिष्टे को तार-तार करने वाली एक घटना सामने आई है। जहां चचेरे भाई ने बहन के साथ दुशकर्म की वारदात को अंजाम दिया है। पीडिता की शिकायत पर पुलिस ने दुशकर्म करने वाले आरोपी चचेरे भाई को गिरफतार कर लिया है। यह मामला अंबिकापुर की सिटी कोतवाली थानक शेत्र का है। पीरित बस से अपने माई के कुसमी सामरी की ओर से अपने ससुराल अंबिकापुर आ रही थी। इस दोरान उसके ही चचेरे भाई नंदू रवी ने शंकरगाट के पास फोन कर घर चोड़ने की बात कहते हुए बस से उतरने कहा। भाई की बात मानते हुए चचेरी बहन बस से उतरी जिसके बाद आरोपी चचेरे भाई ने पीरिता को अपने रिष्टेदार के घर ले गया जहाँ दो दिनों तक महिला को अपने साथ रखकर दुशकर्म की वारदात को अंजाम दिया। महिला के घर नहीं पहुँचने पर परेशान परिजनों ने उसकी खोजबीन की। जैसे तैसे महिला अपने घर पहुँची और परिजनों को अपने साथ हुई घटना की जानकारी दी। इसके बाद परिजनों के साथ थाने पहुँचकर पीडिता ने मामले की शिकायत कोथवाली थाने में दर्च कर आये मामले की गंभीरता को देखते हुए ततकाल कार्रवाई करते हुए कोथवाली पुलिस ने रिष्टे में लगने वाली बहन के दुशकर्म करने वाले आरोपी चचेरे भाई को गिरफतार कर जेल भेजा